So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा कि कैसे रंगनाथन या रंगा जो है वह कैसे वापस अपने गांव लौट के आता है, सभी लोग उसे देखने के लिए इकट्ठा हो जाते हैं और किस तरीके से हमारे जो मुख्य पात्र है श्यामा, वो कैसे उनसे शादी के बारे में थोड़ी बहुत बातचीत करना शुरू करते हैं और लास्ट में कन्विंस हो जाते हैं कि नहीं यार, इस लड़के की तो अच्छी से अच्छी लड़की से शादी करवानी ही चाहिए और इसे शादी करनी ही चाहिए। ये बहुत कुछ सोच करके बैठा है, कहीं आगे जा कर के कोई गड़बड़ ना कर दे, इसलिए इस लड़के की सही टाइम पर शादी हो जाना ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग लास्ट लेक्चर में अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको लास्ट लेक्चर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में जाकर के आप देख सकते हैं, वहाँ पर आपको मिल रहा होगा लास्ट लेक्चर का लिंक, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं इसका फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट में हम ये देखते हैं कि रामाराव नीस, के रामाराव की जो भतीजी है, अ प्रिटी गर्ल ऑफ 11, जो लगभग 11 साल की एक प्यारी सी बच्ची है, had come to stay with him, वो अभी गांव आई हुई है वहां पर उसके साथ, यानी कि रामाराव के साथ रहने के लिए। She was from a big town, वह भी एक बड़े शहर से है। So she knew how to play the veena, इसीलिए वह वीणा बजाना जानती है। अपन वीणा बोलते हैं ना, वीणा बजाना वह जानती है। एंड द हारमोनियम, हारमोनियम इस तरह का होता है, हारमोनियम बजाना भी उसे आता है। She also had a sweet voice, और उसकी बहुत ही प्यारी सी आवाज भी है। Both her parents had died, दोनों उनके माता पिता जो उनकी मृत्यु हो चुकी है। And her uncle had brought her home, और उनके अंकल यानी कि रामाराव जो है वह उसे अपने घर ले आए। Ranga was just the boy for her, और रंगा ही एकमात्र वह लड़का था जो उसके लिए बिल्कुल सही था, बिल्कुल बढ़िया था। ये सारी की सारी बात श्यामा सोच रहा है कि यार ये लड़के से सारी बात हुई, घर आया था अभी ऑरेंजेस देने, तो यार इसके लिए यार वो अपने रामाराव की जो भतीजी है ना वो बढ़िया रहेगी, वो अच्छी लड़की है, वो वीणा बजाना भी जानती है, बहुत स्वीट सी है, प्यारी सी है, बड़े शहर से आई है, इसलिए उसे ये सब कुछ आता है। And she the most suitable bride for him, और वही इसके लिए, हिम कौन है, रंगा के लिए सबसे उपयुक्त, सूटेबल का मतलब होता है उपयुक्त जो दुल्हन रहेगी, सबसे बढ़िया दुल्हन जो रहेगी वही रहेगी। Since I was a frequent visitor to Ramarao's place, हालांकि या जबकि आप कह सकते हैं इसके लिए, जबकि मैं लगातार यदा कदा जब भी मन होता था मैं रामाराव के घर को विजिट करता रहता था, यानी कि वहां पर जाता रहता था, यानी बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली बार बार या लगातार मेरा आना जाना होता था। The girl was quite free with me, यानी कि वह लड़की बहुत खुल करके मुझसे बातें किया करती थी। I completely forgot to mention her name, अरे मैं तो पूरी तरीके से उसका नाम ही बताना भूल गया। उस लड़की का नाम क्या है? तो लड़की का नाम है रत्ना। तो मैं पूरी तरीके से मेंशन करना, उल्लेख करना भूल गया उसके नाम का, जो कि रत्ना था। इट वॉज, यही था।
द वेरी नेक्स्ट मॉर्निंग, अगले ही दिन सुबह, I went to their house, मैं फिर से रामाराव के घर गया, एंड टोल्ड रामाराव वाइफ, और रामाराव की पत्नी से कहा, I will send some butter milk for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ छाछ भिजवाऊंगा। कई लोग इसे छाछ कहते हैं, कई लोग इसे मट्ठा भी कहते हैं ना। आप लोगों के लैंग्वेज में क्या कहते हैं? दही में पानी मिला करके जब उसे बेलते हैं उसमें से मक्खन निकाल लेते हैं और बाद में जो बचता है जिसे हम लोग यहाँ पे छाछ कहते हैं, ठीक है, मट्ठा भी कहते हैं कई लोग। आप लोगों की लैंग्वेज में क्या कहते हैं प्लीज़ मुझे को कमेंट करके बताइएगा। तो मैं कुछ छाछ तुम्हारे लिए भिजवा दूंगा। Ask Ratna to fetch it, Ratna से कहो कि मेरे घर जाकर के छाछ ले आए, यानी मेरे घर से थोड़ी छाछ पड़ी है वो ले आओ तो मैं तुम्हारे भिजवा देता हूँ, ठीक है। रत्ना केम, और रत्ना उसके घर आई। It was a Friday, ये एक शुक्रवार का समय था। So she was wearing a grand sari, इसलिए उसने एक बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब सी साड़ी पहनी हुई थी। I told her to sit in my room and requested her to sing a song. मैंने उससे रिक्वेस्ट की कि वह जाके मेरे कमरे में बैठे और मैंने उससे रिक्वेस्ट की कि मेरे लिए एक गाना गाए, यानी मुझे गाना गाकर सुनाए। आई सेंट फॉर रंगा, और जब मैंने उसे अपने कमरे में बिठाया और बैठा करके बोला यार एक गाना सुनाओ, तभी मैंने रंगा के लिए बुलावा भेज दिया कि जाओ फटाफट रंगा को बुला के लाओ। तो यहाँ पर श्यामा भाई साहब जो है वो रंगा को ट्रैप करने की पूरी चाल चल चुके हैं। रामाराव के घर गए, रामाराव के घर जाकर के उसकी पत्नी को बोला अरे यार मैं तुम्हारे लिए थोड़ी छाछ भिजवा देता हूँ, वो रत्ना को भेजो मेरे साथ। रत्ना को अपने घर लेकर के आए, उसको बिठाया अपने कमरे में कि तू बैठ और एक गाना सुना मुझे, और पीछे से किसी को भेज दिया कि जा फटाफट से एक काम कर, रंगा को बुला के ला। तो रत्ना बैठी है कमरे में, गाना गा रही है और बुलाया किसको गया है, यहाँ पर रंगा को बुलाया गया है। While she was singing the song, जब वह वह गाना गा रही थी, Krishnamurthy in front of my eyes, तो कृष्णमूर्ति जो है वो मेरी आंखों के सामने है। रंगा रीच्ड द डोर, उसी समय पर रंगा जो है दरवाजे पर पहुंच गया। He stopped at the threshold, threshold कहा जाता है घर की जो दहलीज होती है, दहली भी बोलते हैं दहलीज भी बोलते हैं। तो वह घर की दहली पे ही रुक गया। He did not want the singing to stop, वो नहीं चाहता था कि जो भी एक गायक कलाकार है अंदर जो गाना गा रही है वो उसको देख करके घबरा जाए और रुक जाए। But was curious to see the singer, लेकिन बहुत ही उत्सुक था, उसके मन में बहुत जिज्ञासा थी जानने की कि भाई ये सिंगर है कौन। तो अब दृश्य क्या है, अंदर बैठी बैठी रत्ना गा रही है, ये भाई साहब पहुंच गए हैं श्यामा के घर और दरवाजे के बाहर ही रुक गए, क्योंकि अंदर से गाने की आवाज आ रही है तो सुन रहा है गाना, अंदर नहीं जा रहा कि मेरे जाते ही कहीं वो चुप ना हो जाए, गाना बंद ना हो जाए, मैं गाना सुनना चाहता हूँ। इस उत्सुकता से वहीं खड़ा रहता है और जानना चाहता है कि ये सिंगर है कौन, देखना चाहता है कौन है ये गायिका, ठीक है। तो हम देख रहे हैं धीरे धीरे श्यामा जी जो भाई साहब है उनका जो प्लान है वो सक्सेसफुल होने जा रहा है, सफल हो रहा है धीरे धीरे। केयरफुली, सावधानी से ही पीप्ड इन, पीप इन का मतलब होता है झांकना, धीरे से सावधानी से उसने अंदर की तरफ झांका। The light coming into the room was blocked, और इससे कमरे में जो लाइट आ रही थी वो लाइट आना रुक गई। Ratna looked up and seeing a stranger there. Ratna ने उसके और ऊपर की तरफ देखा और देखा कि एक अजनबी इंसान, एक अनजान इंसान वहां खड़ा है। एब्रप्टली, और चौंक करके, घबराहट के मारे अचानक से वो रुक गई। रुक गई मतलब उसने गाना गाना बंद कर दिया। तो भाई साहब यहाँ पर क्या हुआ कि वो पहले तो दरवाजे पे खड़ा था, फिर धीरे से उसने झांकने की कोशिश करी कौन है। जैसे ही वो झांकने की कोशिश करी तो बाहर से जो रोशनी आ रही थी सूरज की वो रुक गई और अंधेरा होने लगा कमरे में। तो उसको लगा यार कौन आ गया एकदम से। तो जैसे उसने ऊपर देखा ऐसे कौन आया, वैसे ही वो एकदम से चौंक करके रुक गई, गाना गाना उसने बंद कर दिया। Suppose you buy the best quality mangoes, you eat it slowly, severing its peel before biting into the juicy flesh. You do not want to waste any part of it. Before you take another bite, the fruit slips out of your hand and falls to the ground. मान लीजिए कि ऐसा लगा, मतलब कैसा महसूस हुआ होगा उस समय, उसकी कल्पना कर रहा है यहाँ लेखक। आप जाओ और शानदार क्वालिटी के, शानदार गुणवत्ता के आप आम खरीदो, आप धीरे-धीरे उन्हें खाओ, उनके स्वाद का आप आनंद लो, उसके छिलके को आप धीरे-धीरे खाना शुरू करो। लेकिन उसका जो गूदा होता है, यानी आम का जो मेन पार्ट होता है जिसको हम खाते हैं, बीच वाला हिस्सा जो है, ठीक है, उसको जैसे ही खाओ और तुम नहीं चाहते कि उसका कोई भी पार्ट वेस्ट हो, यानी कि तुम एक बाइट लेते हो तो तुम्हें लगता है यार बढ़िया आम निकला है, शानदार आम है, लेकिन इससे पहले कि तुम दूसरी बाइट लेते अचानक से वो फल, वो मैंगो तुम्हारे हाथ से स्लिप हो जाता है, फिसल जाता है और जाकर के जमीन पर गिर जाता है। हाउ डू यू फील? तुम्हें कैसा महसूस होगा? इसको महसूस करने के लिए आंख बंद करके महसूस ही कर लो। मान लीजिए आप कहीं पर खड़े हैं, अब जैसे, अ, मुझे तो भजन बहुत अच्छे लगते हैं तो मैं भजन बहुत सुनता रहता हूँ, गाता रहता हूँ, ठीक है। तो, अ, भजन मान लीजिए कोई अच्छा चल रहा है और अचानक से आप बढ़िया कानों में ईयरफोन लगा करके वॉइस कैंसिलेशन वाले और भजन सुन रहे हो बढ़िया। अचानक से आपको पता है कि अगला स्टेंजा आने वाला है और बहुत शानदार आएगा, बहुत लाजवाब आएगा, अगला जो पैराग्राफ स्टेंजा बोलते हैं वो जो आएगा वो बहुत ही शानदार आएगा, मतलब वो ऐसा है जो आपके मन को द्रवित कर देता है। और अचानक से कोई आकर के सुन भाई वो फटाफट तेरे को बुला रहे हैं, ऐसा गुस्सा आता है ना कि क्यों बुला रहे हैं, क्या काम है, ए, मेरे अलावा कोई काम नहीं चल सकता क्या, क्यों बुला रहे हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर उसके साथ हो रही है। वो फ्रूट का एग्जाम्पल ले रहा है कि जैसे फल हो, आपने एक बाइट खाई, आपको बहुत अच्छा लगा और आप चाहते हो कि इसका कोई भी पार्ट वेस्ट ना जाए, तभी फल आपके हाथ से फिसल जाता है और ज़मीन पे गिर जाता है, तो आपको कैसा महसूस होगा। Ranga's face showed the same disappointment. Ranga के चेहरे पर वही निराशा साफ दिखाई दे रही थी। व्हेन द सिंगिंग स्टॉप, जब रत्ना जो है उसने गाना गाना बंद कर दिया था। You sent for me, he asked, उसने पूछा आपने मुझे बुलाया था। And he came in and sat on a chair, और वह ये पूछते हुए अंदर आ गया कमरे में और एक चेयर पे बैठ गया। Ratna stood at a distance, Ratna वहां खड़ी थी थोड़ी सी दूरी पर। हर हेड लोवर्ड, उसका जो सर था वो झुका हुआ था। Ranga repeatedly glanced at her, और रंगा मतलब पहले इधर बात करता फिर बार बार उसकी तरफ देख रहा था। जैसे यहाँ पर श्यामा राव है, यहाँ पर श्यामा बैठा है, अब बात तो इससे कर रहा है लेकिन बार बार रत्ना को देख रहा है, <laughs> ठीक है। तो लगातार या रिपीटेडली बार बार दोहराते हुए वह उसकी ओर देख रहा था। वंस, और एक बार, our eyes met and he looked very embarrassed, और एक बार हम दोनों की, यानी कि श्यामा और रंगा की आंखें मिल गई कि भाई उसको भी पता पड़ गया कि मैं इसको देख रहा हूं <laughs> तो वह बहुत ही एम्बेरस्ड हो गया, बहुत ही असहज हो गया। कैसा हो गया? शर्मिंदगी वाला असहज होता है ना कि भैया मैं इस लड़की को देख रहा हूं, ये देखते हुए श्यामा अंकल ने देख लिया <laughs> तो वो बहुत शर्मिंदा हो जाता है। No one spoke for a long while, फिर थोड़ी देर के लिए वहां सन्नाटा हो गया, कोई भी काफी देर तक कुछ नहीं बोला, सब चुपचाप अपनी अपनी जगह पर थे। It was my coming in that stop the singing, let me leave. तो यहां पर रंगा आगे बढ़ के कहता है कि भैया मेरे आने की वजह से ही उसका गाना रुक गया, चलिए मैं चलता हूं, मैं निकलता हूं ताकि ये गा सके। वर्ड्स मेयर वर्ड्स, और ये खाली खोखले शब्द थे, मात्र शब्द थे, शब्द के अलावा और कुछ भी नहीं थे। यानी उसके मन का भाव ये नहीं था जो यहाँ पर वो कह रहा है ना, वो बस कह ही रहा है, <laughs> वो चाह नहीं रहा है। वो कह रहा है कि अच्छा ठीक, अच्छा मेरे आने की वजह से तुम्हारा गाना रुक गया, चलो मैं जाता हूँ, चलो मैं जाता हूँ, और सच में जाना चाहता हूँ मैं बहुत अंतर आ जाता है। तो कह तो रहा है चलो मैं चला जाता हूँ, लेकिन वो जाना नहीं चाहता, वो बैठना वहीं चाहता है। वो चाहता है कि ये और गाए और मैं इसका गायन सुनूं। The fellow said he would leave but did not make a move. वह व्यक्ति, ये फेलो यानी वह व्यक्ति, वह बंदा जिसका नाम है हमारे भाई साहब जो है रंगा, तो रंगा जो है, रंगा कह तो रहा है शब्दों से कि भैया चलो मैं चलता हूं, लेकिन हिल नहीं रहा है, कुर्सी पर बैठा हुआ उसने कोई प्रयास नहीं किया, कोई मूवमेंट नहीं किया ऐसा कि वो दिखाना चाहे या वह उठ करके निकल जाए वहां से। How can one expect words to match action in these days of of Kaliyuga. तो कोई भी व्यक्ति कैसे ये कल्पना कर सकता है कि जो इंसान कहता है वो वह करना भी चाहता है, यानी कि कार्य से शब्द मेल नहीं खाते। ये कलयुग है बाबू, यहाँ पर इंसान कहता कुछ और है, करता कुछ और है। तो वही बात यहाँ पर श्यामा दोहरा रहा है अपने वाक्यों में कि भैया देखो कह तो रहा है जाऊं जाऊं, लेकिन हिल नहीं रहा पट्टा, बैठा हुआ है कुर्सी पे जम के, ये नहीं कि उठ के निकल जाऊं। रत्ना रेन रैन इनसाइड, रत्ना दौड़ती हुई अंदर चली गई। ओवरकम बाय शाइनेस, जैसे कि वो पूरी तरीके से शर्म उसको आ गई हो। आफ्टर अ वाइल, कुछ क्षण के बाद, Ranga asked who is that girl. Ranga ने पूछा वह लड़की कौन है।
स्वामी, स्वामी यानी कि वही हमारे श्यामा जी जो हैं, उनसे पूछता है लड़की कौन, क्या, किधर, कैसे, कौन थी? <laughs> पता तो दो कौन थी, अब चली गई शर्म शर्मा के, तो उसके सामने तो क्या ही बात करता, वो चली गई तो आप बताओ तो सही कौन थी, है मेरे को यहाँ बुला करके ऐसे और फंसा दिया। Who is that inside, कौन वो जो लड़की भी अंदर गई है। The lion wanted to know that he goat who had taken shelter in temple replied, does it matter who am I? I am a poor animal who has already eaten 9 lions. I have vowed to eat one more. Tell me, are you male or female? The lion fled the place in fear, it seems. अब यहाँ पर इस बात को जो श्यामा है बहुत ही प्यारे तरीके से समझा रहा है, मतलब वो अपनी योग्यता बता रहा है, वो बता रहा है कि मैं कौन हूँ, तुम कौन हो और वो कौन है। तो जैसे ही वो कहता है कि हु इज दैट इनसाइड, कौन वो लड़की वो जो अभी अंदर गई उसके बारे में पूछ रहे हो क्या? द लॉयन यानी श्यामा खुद के लिए कहता है कि मैं वो लॉयन हूं जो जानना चाहता हूं। द ही गॉट यानी कि जो हमारे रंगा भाई साहब हैं, who had taken shelter in the temple, जिन्होंने इस मंदिर में आकर के शरण ली है, वह रिप्लाई करता है does it matter who am I, क्या इससे कोई फर्क पड़ता है कि मैं कौन हूं? I am a poor animal, मैं एक बेचारा जानवर हूं जो पहले ही 9 शेर खा चुका है और मैंने शपथ खाई है कि मैं एक और शेर खाऊंगा। यानी कि यहां पर वो क्या कह रहा है कि बेटा तेरे जैसे जो थे ना कहने वाले, मैं शादी नहीं करूंगा, मैं ऐसी लड़की से करूंगा, वैसी लड़की से करूंगा, तेरे जैसे 9 छोरे तो खा गया मैं, करा दी उनकी शादी जहां मैं कराना चाहता था, <laughs> ठीक है, तो तू मेरे को मत सिखा, है ना, मेरे को मत समझा तू कौन है क्या है क्या नहीं है, तो तू रहने दे, ठीक है, तेरे जैसे 9 शेर मैं पहले ही खा चुका हूँ और मैंने कसम खाई है कि एक और खाऊंगा, मतलब तेरी शादी भी वैसे ही कराऊंगा और वहीं कराऊंगा जहां मैं चाहता हूं, तेरे हिसाब से काम नहीं होगा, काम होगा मेरे हिसाब से। Tell me you are male और फीमेल, तो तुम मुझे बताओ तुम पुरुष हो या महिला हो। The lion fled the place in fear, और जैसे ही ये बात उस शेर को पता चलती है, यानी कि किसको, ये दूसरा वाला शेर कौन है जो भाग गया है सुन करके, तो ये दूसरा वाला शेर है हमारे भाई साहब खुद, रंगा भाई साहब। तो रंगा बोलता है तू बता तेरा क्या हिसाब है, तेरे जैसे नौ तो चबा गया मैं, तू मेल है कि फीमेल है? और वह वहां से भाग जाता है डर में, इट सीम्स, ऐसा प्रतीत होता है। लाइक द ही गोट सेड, जैसे कि ही गोट ने कहा था, what does it matter to either of us who she is, कि भैया इससे क्या फर्क पड़ता है, अपन दोनों को क्या मतलब है कि यार वो कौन थी। देख तेरे को मैंने बुलाया, तू आया, बैठा, कोई लड़की थी गा रही थी, तेरी मेरी बात हुई कुछ, वो उठ करके अंदर भाग गई। तेरे को और मेरे को क्या मतलब यार, वो लड़की कौन थी, तेरे को तो शादी करनी नहीं, तू तो किसी बड़ी, बड़ा होने के बाद किसी बड़ी समझदार लड़की से शादी करेगा, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, तो तेरे को क्या मतलब है कि वो लड़की कौन थी, तेरे काम क्या है उस लड़की से, बता तो सही। <laughs> तो I am already married and you aren't the marrying kind, क्योंकि मेरी पहले ही शादी हो चुकी है और तुम तो शादी करने वाले तरीके के लगते नहीं हो, तुम्हें तो शादी वादी करनी नहीं है, तुम बता रहे थे कल। वेरी होपफुली, बहुत ही ज़्यादा उम्मीद के साथ ही आस्क्ड, वह पूछता है, शी इजंट मैरिड देन. अच्छा, इसका मतलब उसकी शादी नहीं हुई है, यानी कि अब यहाँ पर रंगा जो है और इंटरेस्ट ले रहा है, अच्छा वो कुंवारी अभी उसकी शादी नहीं हुई है। His voice did not betray his excitement, और उसकी आवाज़ ने उसके उत्साह को, जोश को धोखा नहीं दिया। मतलब उसकी आवाज़ में जोश साफ दिख रहा था कि वो बहुत जानना चाहता है कि भाई रत्ना जो है उसकी शादी हुई है या नहीं हुई है, क्या वो शादीशुदा है या अनमैरिड है। But I knew it was there, लेकिन मैं जानता था, यहाँ पर श्यामा कह रहा है मैं जानता था कि वो बहुत ही एक्साइटेड है उसको देख करके। She was married a year ago, और यहाँ पर ये भाई साहब सफेद झूठ बोल देते हैं। श्यामा भाई साहब मुंह खोल के बिना सेकंड थॉट के झूठ बोल, उसकी तो शादी हो गई एक साल पहले। रत्ना की पूछ रहे हैं तो हाँ हो गई, उसकी तो शादी हो गई, हो गया। <laughs> तो अब भाई साहब यहाँ पे फिर his face shivered like a roasted brinjal, और उसका चेहरा मुरझा गया एक पके हुए या फिर भुने हुए बैंगन की तरह। आफ्टर अ वाइल, कुछ समय के बाद रंगा लेफ्ट, रंगा वहां से चला गया, ये कहता हुआ आई मस्ट गो, मुझे जाना चाहिए, I have work at home, मेरे को घर पे कुछ काम है। कुल मिलाकर के यहाँ पर उसका दिल टूट गया, यहाँ पर उसका मन ऐसा हो गया यार क्या है, <laughs> कल ही तो बात कर रहे थे शादी के बारे में, आज ही ढंग की लड़की दिखी, पूछ रहा हूँ तो ये फालतू बातें कर रहे, तेरे क्या काम मेरे क्या काम, और फिर पूछ रहा हूँ तो कह रहे हैं वो हो गई शादी, हो एक साल पहले हो गई शादी, अब क्या काम है उससे तेरे को, हो गई उसकी तो शादी। तो यार अनमना सा हो गया यहाँ पे रंगा बहुत कि यार ये क्या मजे ले लिए इन्होंने सुबह सुबह। तो वो कहता है यार मेरे को घर पे कुछ काम है, मैं जा रहा हूँ। I went to our Shastri the next morning and told him, और मैं हमारे गांव के शास्त्री यानी कि जो पुरोहित होते हैं, जो पंडित होते हैं, है ना, ज्योतिषी होते हैं, उनके यहाँ पर गया, शास्त्री जी के यहाँ पर अगली सुबह, और उनसे कहा keep everything ready to read the stars, सारी चीज़ें जो, अ, कुंडली मिलाने वाले, स्टार्स पढ़ने वाले या कुंडली देखने वाले, जो भी तुम्हारे चीज़ें हैं, पंचांग वगैरह सब तैयार रखना। I will come later, मैं बाद में आऊँगा। I tutored him in all that I wanted him to say, और मैंने पहले ही उसे सब कुछ सिखा दिया था।
कि देख ऐसे ऐसे मैं किसी को लेके आऊंगा, ऐसी ऐसी बात होगी, तेरे को ऐसा ऐसा कहना है। तो यहाँ पर शास्त्री जी जो हैं उनको अपने प्लान में शामिल कर लिया भाई साहब ने कि भैया ये लड़का आएगा, इस लड़के को ऐसे ऐसे बेवकूफ बनाना है, और उसे सब कुछ बता दिया कि क्या कहना है, क्या नहीं कहना है, कैसे कहना है, सारी चीजें शास्त्री जी को समझा के शास्त्री जी सेट बोले ठीक है भाई साहब आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं, लड़का है ना, बकरा बनाना है उसका, बना देंगे, कोई टेंशन नहीं, आप आ जाओ ले आओ। I found no change in Ranga when I met him that afternoon, और मैंने रंगा में कोई परिवर्तन नहीं देखा जब मैं उस दोपहर उससे मिला। What's the matter, you seem to be lost in thoughts, यानी कि जैसा वो घर से निकला था बिल्कुल उदास सा, मुरझाया हुआ सा, चेहरा लटकाया हुआ सा, शादी हो गई उसकी तो यार, है कलेश हो गया। तो वो कहता है कि जब मैं अगले दिन दोपहर उससे मिला तब भी वो ऐसा मुरझाया हुआ सा, दुखी सा ही दिख रहा था। तो उससे पूछता है रंगा से, क्या बात है, तुम बड़े परेशान लग रहे हो, you seem to be lost in thoughts, ऐसा लग रहा है तुम कुछ ख्यालों में खोए हुए। I said nothing nothing wrong, believe me, नहीं नहीं कुछ भी, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, विश्वास कीजिए। हेडेक, क्या सरदर्द हो रहा है क्या तुम्हारा? Come let's go and see a doctor, चलो मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाता हूँ। I have no headache, I am my usual self, मेरा कोई सरदर्द नहीं हो रहा भाई, मैं जैसा हूँ वैसा ही हूँ, मैं ठीक हूँ, मैं नॉर्मल हूँ। तो यहाँ पे रंगा उसको विश्वास दिलाने की कोशिश कर रहा है कि कुछ नहीं हुआ भाई, सब ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है ना कि जब आपके दोस्तों को पता चल जाता है ना कि आप किसी चीज को लेकर के तकलीफ में हो, पीड़ा में हो या परेशानी में हो, वो आपका साथ तो देंगे, आपके आंसू भी पहुंचेंगे, आपके साथ भी खड़े रहेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन सबसे पहला काम जो बहुत ही जरूरी है मित्रता में, वो है मजे लेना। तो पहले वो आपके मजे लेंगे। <laughs> तो यहाँ पर यही हो रहा है कि श्यामा जो है ये यहाँ पर इसके मजे ले रहा है। अरे क्या हो गया, तबीयत ठीक नहीं है यार, देख कितना परेशान लग रहा है, क्या बात हुई बता तो सही, क्या बात है। अब उसको पता है क्या बात है कि भाई कल तूने रत्ना दिखाई थी तो तब से मेरा दिमाग खराब हुआ हुआ है, लेकिन फिर भी उससे पूछ रहा है क्या बात हो गई, परेशान है, सरदर्द हो रहा है, ले आ चल मैं डॉक्टर के पास ले। बोल रहा भाई साहब कुछ नहीं हुआ, बस दो अकेला छोड़ दो, ठीक है, और दोबारा तुम्हारे घर मत बुलाना बस। तो उसकी कंडीशन तो बेचारी की ऐसी हो रही है, बहुत ही दयनीय स्थिति में जीवन जी रहा है। लेकिन यहाँ पर श्यामा भाई साहब उसके मजे लेने से पीछे नहीं हट रहे। I went through the same thing when the process of choosing a girl for me was going on, but I don't think that could be a reason for your present condition. अब यहां पर फिर से एक स्टेटमेंट ऐसा मार देता है श्यामा कि उसको और ज्यादा मजबूर करता है उस लड़की के बारे में सोचने के लिए। मैं भी इस तरह की स्थिति से गुजरा हूं जब मैं लड़की चुन, लड़की का चुनाव कर रहा था अपने लिए, मतलब मैं लड़कियां देखने जाता था और मेरे को अपने लिए लड़की चुननी थी जब ये सब चल रहा था। लेकिन मुझे नहीं लगता है, मैं ऐसा विचार नहीं करता कि ये कारण हो सकता है तुम्हारी प्रेजेंट कंडीशन के पीछे, क्योंकि तुम तो कहीं लड़की देखने गए ही नहीं, तुमने तुम रत्ना को बाई चांस देख लिया तुमने तो, तुम कोई लड़की देखने थोड़ी गए थे, शादी के लिए लड़की पसंद करने थोड़ी गए थे, तो तुम्हारी कंडीशन का कारण तो ये हो नहीं सकता। रंगा स्टेयर्ड एट मी, रंगा मेरी तरफ घूर के देखने लगा, बोले देख तू बड़ा नहीं होता ना, मैं तेरे को अभी पटक पटक के मारता यहाँ पे, उम्र में बड़ा है, समाज के प्रतिष्ठित लोगों में से एक है, इसलिए बच गया तू, नहीं तो जो हरकतें तू कर रहा है ना यहाँ पे आगे होकर के बचीड़े खाने की, पीटता बहुत हो रहा तेरे को मैं। Come let's go and see Shastri, चलो चलो आओ, चलो एक काम करते हैं, शास्त्री जी से मिलके आते हैं, पंडित जी अपने बढ़िया ज्योतिषी हैं, कुछ बताएंगे। आई सजेस्टेड, मैंने सुझाव दिया, we will find out whether Guru और Shani are favourable for you और नॉट। अपन देखते हैं कि गुरु यानी कि जो आपकी राशि है उसमें बृहस्पति या शनि जो है वो तुम्हारे फेवर में, तुम्हारे पक्ष में है या नहीं है। मतलब चलो तुम्हारी कुंडली दिखा के आते हैं यार, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, सब चीज़ें तुम्हारे लिए पक्ष में है कि विपक्ष में है, कैसी है देख के आते हैं। रंगा अकम्पेन्ड, रंगा उसके साथ साथ चला गया, मी मेरे साथ, विदाउट एनी प्रोटेस्ट, बिना कोई विरोध किए, बिना मना किए। As soon as Shastri saw me, जैसे ही शास्त्री ने मुझे देखा, ही एक्सक्लेम्ड, उसने बहुत ही भाव के साथ कहा, what a surprise Shyama, haven't you seen for a long time. कितने मतलब आश्चर्य की बात है श्यामा। श्यामा वही व्यक्ति जो हमें कहानी सुना रहा है, ये जो सारा जाल बुनने वाला है ना वो श्यामा ही है। तो श्यामा बोलता अरे यार श्यामा बहुत दिनों बाद आया यार, बहुत लंबा टाइम हो गया, देखा ही नहीं तेरे को। पचास रुपए काट ओवर एक्टिंग के, पचास रुपए काट अभी इसकी ओवर एक्टिंग के, ड्रामे कर रहा है, अभी आधे घंटे पहले तो मिल के गया हूँ। तो श्यामा को दिखा करके जैसा वो समझा के आया था श्यामा वैसे ही एक्टिंग कर रहा है कि भैया अरे श्यामा बहुत दिनों बाद आए, आओ बैठो बैठो बैठो, बहुत लंबे समय से मिला नहीं। Shyama is none other than your servant, Shyama और कुछ नहीं है मालिक, आपका सेवक है। The narrator of this tale, इस कहानी का नैरेटर यानी कथाकार, जो कहानी हमें सुना रहा है। तो श्यामा के बारे में अब हमें यहाँ पर पता चलता है। I got angry and shouted, what, only this morning? Shastri completed my sentence, you finished all your work and are free now to visit me. He had not done so, had he not done so, I would have ruined our plan of bursting like grains that are kept in the sun to dry. I was extremely careful of what I said afterwards. और मैं गुस्सा हो गया, गुस्सा होकर के मैं चिल्लाने लगा, क्या बकवास कर रहे हो, आज सुबह ही तो। उतने में शास्त्री ने मुझे टोक दिया, बोले पागल है क्या, इसी को तो फंसाने के लिए सुबह समझा के गया और खुद ही अपने प्लान का नाश कर रहा है। तो शास्त्री ने मेरी बात को कंप्लीट किया, अच्छा आज सुबह तुमने अपना सारा काम खत्म किया और अब फ्री हुए हो ताकि तुम आकर के मेरे से मिल सको। Had he not done so, क्या उसने, क्या तुमने ऐसा नहीं किया, I would have ruined our plan. तो यहाँ पर यह स्थिति हो गई कि श्यामा खुद ही अपने प्लान की धज्जियां उड़ाने वाला था, नाश करने वाला था, बर्स्टिंग करके बिल्कुल सारी चीजें आगे होके बोल देता तो दो मिनट में रंगा को सब पता चल जाता, अच्छा दोनों की मिली भगत है, सुबह मिलके प्लानिंग करी है तुम दोनों ने मेरे against. Like grains are kept in the sun, जैसे कि धान जिसे सूरज के रोशनी में रखा जाता है सुखाने के लिए। मतलब जब पूरा प्लान सक्सेसफुल होने ही वाला है, पूरा बस अनाज हाथ में आने ही वाला है, उससे पहले सारी बर्बादी कर देना। I was extremely careful of what I said afterward. उसके बाद मैं बहुत ही सावधानी से बोलने लगा, श्यामा कहता है। उसके बाद मैंने जो भी कहा बहुत सावधानी से कहा, क्योंकि यहां पर मैं एक गलती करने वाला था कि आज सुबह ही तो मिला हूं। शास्त्री टर्न टू रंगा। ये सारी बात होने के बाद शास्त्री जो है रंगा की तरफ मुड़ जाता है। When did the young son of our accountant clerk come home? तो हमारे जो अकाउंटेंट क्लर्क है उनका बेटा कब वापस घर आया? What can I do for him? मैं इसके लिए क्या कर सकता हूँ? It's very rarely that he visits us. बहुत ही ना के बराबर कभी ऐसा होता है कि ये हमसे मिलने आता है। टेक आउट योर पैराफर्नालिया, यानी कि जो भी तुम्हारा साज सामान है, खास करके यहाँ पर पंचांग इत्यादि के लिए कहा गया है। पंचांग, शास्त्र, ग्रंथ, ज्योतिष से संबंधित जो भी तुम्हारा सामान है वो निकालो। Our Rangappa seems to have something on his mind. ऐसा लग रहा है रंगप्पा के दिमाग में कुछ चल रहा है। Can you tell us what's worrying him? क्या तुम हमें बता सकते हो क्या चीज है जो इसको परेशान कर रही है? Shall we put your science of astrology to the test? क्या हम तुम्हारी जो एस्ट्रोलॉजी यानी कि ज्योतिष विज्ञान जो है उसकी थोड़ी परीक्षा कर सकते हैं क्या? देखते हैं तुम्हारे ज्योतिष में कितना दम है। चलो बताओ, निकालो पंचांग वगैरह, उसकी कुंडली देखो, परेशान है सुबह से, बताओ क्या चल रहा है इसके दिमाग में। There was authority in my voice as I spoke to Shastri. और मैंने बहुत ही आज्ञा देने वाले तरीके से, अधिकार के साथ मैंने बात की, जिस तरीके से मैं शास्त्री से बात कर रहा था। मतलब ऐसा लग रहा था, रंगा को ऐसा लग रहा था कि सच में श्यामा तो मेरी ही वकालत कर रहा है, शास्त्री से मेरे लिए लड़ रहा है कि बताओ, देखो हमारा बच्चा परेशान है, बताओ फटाफट, तो देखते हैं तुम्हारा ज्योतिष क्या बता पाता है, फटाफट निकालो तुम्हारी किताब, बताओ। He took out two sheets of paper, उसने दो कागज की शीट निकाली। Some cowries and a book of palmyra, यानी ताड़ की जो पत्तियां होती है उसकी एक किताब निकाली और साथ में उसने कुछ काउरीज निकाली, सेइंग कहते हुए ours is an ancient science. अय्या, अय्या यानी भाई हमारे यहाँ पर एक प्राचीन विज्ञान है। There is a story to it, इसमें एक कहानी है, but I won't tell you that story now, लेकिन मैं तुम्हें भी वो कहानी नहीं सुनाऊंगा, टाइम लग जाएगा। This is not a Harikatha which allows you to tell a story within a story. ये कोई भगवान की कथा नहीं चल रही है, हरि कथा नहीं चल रही है जिसमें तुम एक कहानी में एक और कहानी सुनाओ। You may get bored, नहीं तो अगर वह कहानी मैं तुम्हें तो तुम्हें सुनाऊंगा जो उसने हमें सुनाई थी, यानी शास्त्री तो वहां एक कहानी सुनाता है लेकिन वो कहानी श्यामा हमें नहीं सुना रहा, वो कह रहा है कि तुम बोर हो जाओगे। हरि कथा तो थोड़ी चल रही है कि कहानी में कहानी, फिर उसमें कहानी, फिर उसमें कहानी, तो वो नहीं करना है वरना तुम बोर हो जाओगे। I tell it to you some other time, मैं फिर कभी तुम्हें वो कहानी सुनाऊंगा। Shastri move to his lips fast as he counted on his fingers, वह अपने होठों को जोर जोर से चलाने लगा जैसे वो अपनी उंगलियों पर गिन रहा था। देन आस्क्ड, फिर पूछा, व्हाट्स योर स्टार, तुम्हारी राशि कौन सी है? रंगा डिडंट नो, रंगा को पता नहीं था। नेवर माइंड, कोई बात नहीं। शास्त्री जो है इंडिकेट करता है विद अ shake of his hand, अपना हाथ हिलाते हुए, he did some more calculations, वो कुछ और गणनाएं करता है before saying in a serious tone, एक बहुत ही गंभीर टोन में कहने से पहले, इट्स अबाउट अ गर्ल, और सीधा गंभीरता से कह देता है कि भैया तुम्हारे दिमाग में जो कुछ चल रहा है, जो तुम्हारी समस्या है, ये सब समस्या एक लड़की की वजह से, लड़की ही तुम्हारे जीवन की समस्या है। मैं नहीं कह रहा, शास्त्री जी कह रहे हैं, ठीक है। हो सकता है तुम्हारे जीवन की समस्या भी लड़की हो, लेकिन यहां पर शास्त्री जी कह रहे हैं, मैं तुम्हें नहीं कह रहा, ठीक है, तो कोई मेरे ऊपर नहीं आएगा। I had been controlling my laughter, और मैं अपने हंसी को रोकने का प्रयास कर रहा था ऑल दिस वाइल। जब वो सारे शास्त्री जी बैठ के सारे ड्रामे कर रहे थे ना, यूं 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 ये सब ड्रामे चल रहे थे, तो श्यामा कह रहा है, बोले मेरे को बड़ी हंसी आ रही थी, पर मैं कोशिश करके चुपचाप अपनी हंसी रोका हुआ था कि हंसी निकल ना जाए। But now now I burst out laughing, लेकिन अब मैं जोर से हंसने लगा। आई टर्न टू रंगा, और मैं रंगा की तरफ मुड़ा। Exactly what I had said, बिल्कुल वही बताया पंडित जी ने भी जो मैंने कहा था। Who is the girl, चलो बताओ मुझे कौन है वो लड़की। It was your humble servant who asked the question, और ये तुम्हारा विनम्र सेवक है जो ये क्वेश्चन पूछ रहा है। Shastri thought for a while before replying, और शास्त्री ने एक दो मिनट सोचा जवाब देने से पहले। She probably has the name of something found in the ocean, उसका नाम कुछ ऐसा होना चाहिए जो जो हमें समुद्र से प्राप्त होता है, यानी कि समुद्र से हमें जो प्राप्त होता है उससे संबंधित कोई नाम होना चाहिए। तो समुद्र से कमल प्राप्त होता है, तो पूछा कमला नाम है क्या उसका? तो यहां पर कौन पूछ रहा है? ये पूछ रहा है श्यामा कि अच्छा समुद्र से, अच्छा समुद्र से कमला, कमला तो नाम नहीं है, मे बी हो सकता है। कुड इट बी पची मॉस, यानी कि काई, काई तो नहीं है कहीं उसका नाम। Must it be moss if it is not Kamal, अगर कमल नहीं है यानी कमला नहीं है तो फिर मॉस होना चाहिए, काई होना चाहिए। वाई नॉट पर्ल, मोती या रत्न क्यों नहीं हो सकता? अब इस बात को ध्यान से सुनना, ठीक है। तो कहते हैं कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो समुद्र मंथन में से कई रत्न निकले थे। तो समुद्र से हमें क्या प्राप्त होते हैं? रत्न प्राप्त होते हैं। तो कहीं रत्ना तो नहीं है, द प्रीशियस स्टोन, जो बहुत ही महंगे पत्थर होते हैं, Ratna, Ratna, the girl in Ramarao house is Ratna. Ratna, अरे यार रत्ना तो वो लड़की है जो रामाराव के घर में लड़की है Ratna. Tell me is there any chance of your negotiation bearing fruit, मुझे कोई ऐसा बताओ कि क्या कोई ऐसी तरकीब हो सकती है कि भाई अपन कुछ नेगोशिएशन करें और अपना उससे कुछ अपने को फल प्राप्त हो सके। तो भाई जैसे जो लड़की अपन ने देखी थी रामाराव के घर में, जो मेरे घर में गाना गा रही थी, उसका नाम रत्ना ही है। तो अपन ऐसा कुछ समझौता कर सकते हैं क्या कि जिससे इस बच्चे को कुछ प्राप्त हो जाए? डेफिनेटली ही सेड, उसने कहा हाँ बिल्कुल। After thinking for some time, थोड़े टाइम सोचने के बाद वो कहता है बिल्कुल हाँ हो सकता है।
There was a surprise on Ranga's face, तभी रंगा के चेहरे पर एक आश्चर्य दिखाई देता है कि ये दोनों के दोनों मिलकर के कर क्या रहे हैं। तो आश्चर्यचकित होकर के वो देखता है, एंड समथिंग हैप्पीनेस और सम हैप्पीनेस, और कुछ उसके चेहरे पर अब यहाँ पर खुशी दिखाई देती है। तो अब तक जो बैंगन का <laughs> मतलब जो मुरझाए हुए से बैंगन का चेहरा था उस पर थोड़ी सी खुशी नजर आई। आई नोटिस्ड इट, और श्यामा कहता है मैंने नोटिस कर लिया भाई, मैंने देख लिया कि जैसे ही मैंने बताया कि शादीशुदा है वो, तो एक साल हो गया उसकी शादी को, तब तो भाई साहब का मुंह उतर गया। अब जैसे ही मैं इससे पंडित जी से बात कर रहा हूँ कि यार कुछ हो सकता है क्या रत्ना का और इस बालक का, कुछ अपन सोचें, अगर विचार करें तो अगर अपन कुछ बातचीत करें तो क्या लगता है कुछ आगे बात बढ़ पाएगी क्या? तो कहता है हाँ हो सकता है, डेफिनेटली हो जाएगा, पंडित जी कहते हैं। ये सुन करके रंगा फिर खुश हो जाता है, बोला अरे वाह ठीक है कोई बात नहीं, अच्छी बात है। और श्यामा कहता है मैंने इस बात को देख लिया, but that girl is married I said, मैंने कहा लेकिन वो लड़की तो शादीशुदा है। Then I turn to him, फिर मैं उसकी तरफ मुड़ा, his face has had fallen, और तभी मैं वापस उधर पंडित जी को बोला लेकिन वो लड़की तो शादीशुदा है, और बोलते ही इधर देखा रंगा की तरफ तो उसका चेहरा फिर लटक गया <laughs> कि यार तुम क्या मजे ले रहे हो, पहले कहते हो हाँ कुछ हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है, तो मैं खुश हो गया, अब फिर कह रहे हो वो तो शादीशुदा है, तो फिर उसका चेहरा लटक गया। I don't know all that, मुझे ये सब नहीं पता। There may be some other girl who is suitable, हो सकता है कोई दूसरी लड़की होगी इसके लिए जो इसके लिए सूटेबल रहेगी। I only told you what our shastra indicate, मैं तुम्हें केवल वो बता रहा हूँ जो मेरा शास्त्र मुझे बता रहा है। शास्त्री सेड, और ये बात शास्त्री ने कही। वी वेंट द प्लेस, हम उस जगह पर गए। ऑन द वे, रास्ते में, we passed by Ramarao house, Ramarao के घर के सामने से हम गुजर रहे थे। Ratna was standing at door, और रत्ना जो है दरवाजे पर खड़ी थी। I went it alone and came out a minute later, मैं अकेला अंदर गया रामाराव के घर में और एक मिनट के बाहर, एक मिनट के बाद में मैं बाहर आया। ये बात कौन कह रहा है? तो ये बात श्यामा कह रहा है। सरप्राइजिंग, आश्चर्य करते हुए, दिस गर्ल इजंट मैरिड, और उसको सामने आश्चर्य करते हुए मैंने दिखाया यार इस लड़की की तो शादी नहीं हुई, ये तो मैरिड नहीं है। मतलब मैं श्यामा राव के घर में गया और वापस आया एक मिनट बाद, और मैं कह रहा हूँ यार बाहर आकर के उसको कह रहा हूँ रंगा को, यार इसकी तो शादी नहीं हुई, ये तो मैरिड नहीं है, अपने को गलत लग रहा था। इट सीम्स, ऐसा लगता है। Someone told me the other day, एक दिन कोई कह रहा था दैट शी वाज, के वो तो मैरिड है। What Shastri told us has turned out to be true after all, आखिरकार शास्त्री जी ने हमें जो कहा वो सच साबित हुआ। But Rangappa, I can't believe that you have been thinking of her, लेकिन रंगप्पा मैं इस बात पे विश्वास ही नहीं कर पा रहा हूं कि तुम इस लड़की के बारे में सोच रहे थे। Swear on the name of Madhvacharya and tell me it is true what Shastri said. कसम खाओ माधवाचार्य जो भगवान हैं उनकी, और मुझे बताओ कि जो कुछ शास्त्री ने कहा वो सच है। सच सच बताओ, तुम्हारे मन में तुम इसीलिए विचलित थे क्या? तुम्हारे मन में रत्ना के ख्याल चल रहे थे? क्योंकि शास्त्री ने जो कुछ कहा बिल्कुल सच निकला है। तो तुम माधवाचार्य भगवान की कसम खा के, यानी ईश्वर की शपथ खा करके बोलो कि जो कुछ शास्त्री ने कहा वो सच था कि नहीं था। I don't know whether anyone else would have been direct. मुझे नहीं पता कि कोई और होता तो इतना डायरेक्टली पूछ पाता या इतना डायरेक्टली स्वीकार कर पाता या नहीं। रंगा एडमिटेड, और रंगा ने एक सेकंड नहीं लगाया स्वीकार करने में। यस, हाँ, <laughs> वही लड़की थी जिसकी वजह से दिमाग खराब हुआ होता। Ranga admitted there's greater truth in the shastra than we imagine, के शास्त्र में हम जो कल्पना कर सकते हैं उससे भी महान सत्य छुपे हुए हैं। What he said is absolutely true, और जो कुछ शास्त्री जी ने कहा वो पूरी तरह से सत्य है। मैं अपने जीवन में रत्ना को ही चाहता हूं। Shastri was at the well, और शास्त्री जो है कुएं पर था। When I went there, जब मैं वहां गया, दैट इवनिंग, उस शाम, I said, मैंने कहा, so Shastri Gel, you repeated everything I had taught you without giving rise to any suspicious. तो शास्त्री गेल जी, आपने बिल्कुल वही दोहरा दिया जो मैंने आपको सिखाया था, बिना कोई शक उत्पन्न किए या बिना किसी शक के। What a marvellous shastra yours is, क्या शानदार अद्भुत लाजवाब तुम्हारे शास्त्र हैं। He didn't like it all, और उससे ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई शास्त्री जी को। What are you saying, तुम क्या कह रहे हो? What you said to me was what I could have found out myself from the shastras. जो कुछ तुमने मुझे कहा वो सारी चीजें सच में मुझे मेरे शास्त्रों में मिली थी। डोंट फॉरगेट, भूलो मत, I developed on the hints you had given me. तुमने मुझे सारी चीजें नहीं बताई थी, तुमने मुझे केवल हिंट दिए थे, उन हिंट के हिसाब से मैंने ओरिजिनल तरीके से वो सारा काम करके दिया तुम्हें। टेल मी, मुझे बताओ, is this what a decent man say, क्या एक अच्छा सभ्य, एक अच्छा सभ्य और समझदार आदमी क्या इस तरह से व्यवहार करता है या इस तरीके से कुछ कहता है? तो यहां पर शास्त्री और आ, श्यामा जो है वो हंसी मजाक कर रहे हैं। बोले कि देख मैंने बताया था ना, जैसा मैंने बताया तूने सब कह दिया, देख काम हो गया। तो बोले भाई तूने कुछ नहीं बताया, तूने केवल हिंट दिए थे, मैंने अपने हिसाब से उसको इम्प्रोवाइज करके बेहतर करके बोला, तब सारा काम हुआ है। तेरे को अच्छा लगता है कि एक डिसेंट आदमी सारा क्रेडिट खुद ही खा रहा है, मुझे नहीं दे रहा, थोड़ा सा इसका श्रेय मुझे भी तो दे। Rangappa had come to other day to invite me for dinner. तो एक दिन रंगप्पा जो है मुझे डिनर के लिए बुलाने आया। व्हाट्स द ओकेजन, मैंने पूछा भैया क्या है, क्यों बुलाने आए हो? आई आस्क्ड, मैंने उससे पूछा। It's Shama's birthday, he is three. Shyama का जन्मदिन है और वह तीन साल का हो गया है। तो अब यहां पर हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूजन को मैं बता देता हूं।
इस बीच में यानी कि जब शास्त्री और श्यामा हंसी मजाक कर रहे हैं कुएं पे बैठ के, उस दिन से लेकर आज जब खाने के लिए निमंत्रण आया, इसके बीच में श्यामा ने उन दोनों की, रत्ना की और रंगा की शादी करा दी है। उनकी शादी को तीन चार साल हो गए हैं और उनका तीन साल का बच्चा है और उन्होंने अपने बच्चे का नाम श्यामा के नाम पे ही रखा है, ठीक है, क्योंकि श्यामा ही मुख्य किरदार था जिसकी वजह से उन दोनों की शादी हुई। और आज जो उनका बच्चा है वो तीन साल का हो गया, तो उसका बर्थडे है, बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए श्यामा को ये लोग इनवाइट करने आए हैं। तो यहाँ पे रंगप्पा जो है वो श्यामा को बुलाने आया है कि खाना खाने आना है आपको। It's not a nice name, ये एक अच्छा नाम नहीं है श्यामा। I said, मैंने कहा। I am like a dark piece of oil cake. Oil cake किसको बोलते हैं? खली बोलते हैं ना अपन। अपन जैसे सरसों होता है या मूंगफली होती है उसको पूरा पीसते हैं, पीस करके उसमें से तेल निकाल लेते हैं। तेल लगा निकालने के बाद में जो कचरा सा बचता है, हालांकि वो कचरा नहीं होता है, ठीक है, लेकिन जो बचता है उसको हम लोग खली कहते हैं, ऑयल केक कहते हैं। वह तो बिल्कुल काला कलूटा सा हूँ, ऑयल केक जैसा। Why did you have to give the golden child of your such a name? इतने सुंदर और इतने प्यारे बच्चे को तुमने मेरा नाम क्यों दिया? What a childish couple you are. तुम कैसे बचकाने बच्चे हो, मतलब पति पत्नी हो, मतलब बचपने वाली बातें करते हो। रत्ना एंड यू, रत्ना और तुम दोनों। I know, I know, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं। It is the English custom of naming the child after someone you like. ये अंग्रेजों का रिवाज है, अंग्रेजों की परंपरा है कि उस व्यक्ति के नाम पर अपने बच्चे का नाम रखना जिसे तुम पसंद करते हो। Your wife is eight months pregnant now. और अब उसका पहला बच्चा तो तीन साल का हो चुका है और उसका दूसरा बच्चा अभी गर्भ में है और उसकी पत्नी यानी कि रत्ना जो है वो अभी आठ महीने प्रेग्नेंट है। Who is there to help your mother to cook? तो तुम यहाँ खाना वाना के लिए सबको नौते बांट रहे हो, कौन करेगा तुम्हारी माँ की मदद? तुम्हारी पत्नी तो प्रेग्नेंट है आठ महीने से। My sister has come with her, मेरी बहन जो है वो उनके साथ है। I went there for dinner, फिर मैं वहां गया डिनर करने के लिए। Shyama rushed to me when I walked in, और ये वाला श्यामा जो है ये चाइल्ड वाला श्यामा है, थ्री इयर्स ओल्ड, ठीक है। तीन साल का जो श्यामा नाम का बच्चा है वो भाग करके इस बूढ़े वाले श्यामा के पास आया जैसे ही वो वहां पे जाता है। When I walked in, जब मैं अंदर गया, put his arms round my legs, वह अपने हाथों को मेरे पैरों से पकड़ लेता है। I kissed him on his cheek, मैं उसके गाल पे किस किया मैंने। Placed a ring on his tiny little finger, और उसे छोटी सी एक अंगूठी जो गिफ्ट के तौर पर लाया था श्यामा, वो छोटे श्यामा को पहना दी। Allow me to take leave of you, अनुमति दीजिए कि बस अब मैं जाऊं। तो ये हमसे रीडर यानी कि आप और मैं जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उनसे अनुमति मांग रहा है कि बस यही कहानी थी, अब मुझे अलाउ कीजिए मैं चलता हूँ। I am always here ready to serve you, मैं हमेशा ही रहूँगा आपकी सेवा करने के लिए। You are not bored, I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बोर नहीं हुए होंगे, आप ऊबे नहीं होंगे, ठीक है गाइस। तो ये हमारी स्टोरी थी, बहुत ही शानदार, लाजवाब, केवल और केवल इंजॉय करने के लिए स्टोरी है। लेकिन फिर भी इस स्टोरी के अंदर एक चीज़ जो गलत हुई, उसके बारे में किस किस को पता है फटाफट से मुझे कमेंट करके बताइए। और ख़ास करके उसमें मैं एक आपको हिंट दे देता हूं, एज जो है मेरी तरफ से एक हिंट है आपको कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, है ना। एज से रिलेटेड ऐसी कौन सी प्रॉब्लम थी इस चैप्टर में जो हमें देखने को मिलती है, जो एक सोशल इविल को दर्शाती है, एक सामाजिक कुप्रथा को दर्शाती है, उसके बारे में आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself, bye bye, I will see you soon.